नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम लक्ष्मीकांत है और मेरे चैनल का नाम कॉमर्स अड्डा लातूर है। और मैंने ट्वेल्व ए और 80G के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बनाई है, एनजीओ के लिए भी बहुत सारी यूज़फुल वीडियोस बनाई है। अगर आप चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है फॉर्म नंबर 10AC। अगर आपने 12A और 80G के लिए अप्लाई किया है तो आपको एक आ, ये सर्टिफिकेट मिला होगा फॉर्म नंबर 10AC का। बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि भाई हमने तो अप्लाई किया है 12 80G के लिए और ये सर्टिफिकेट तो आया है लेकिन ये अलग ही दिख रहा है कुछ 10AC। उसमें भी कंफ्यूजन लोगों के मन में ये है कि भाई ये Provisional Registration क्या होता है, इसकी वैलिडिटी कब तक रहती है और जब फाइनल Registration कैसे मिलता है, मतलब उसके लिए अप्लाई करना पड़ता है या ऑटोमेटिक मिलता है, कैसे मिलता है। तो इन सारी बातों के ऊपर आज हम धीरे धीरे चर्चा करेंगे। कम वक्त में, ज़्यादा मैं आपका टाइम लूँगा नहीं। और इसमें मैं आपको कहाँ पे कौन सी प्रिकॉशंस लेनी है वो भी मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताता हूँ। ओके, तो देखिए हमें कुछ चीज़ें देखनी है। देखिए मेरी जो संस्था है वो है शास्त्री सोलंकी फाउंडेशन, ये सेक्शन 8 कंपनी है। ओके, सेक्शन 8 थी और ये मुझे 15 दिन के अंदर मिल गया है और मैंने खुद ही अप्लाई किया था मेरी संस्था के लिए, क्योंकि मैं एक एनजीओ कंसल्टेंट हूँ तो आसान होता है खुद का करना। ओके, अगर आपने अगर नहीं किया है, आपकी संस्था का नहीं है तो मुझे बताइए, मैं आपको अप्लाई करके देता हूँ। Certificate आपको मिल जाएगा विद इन 7 से 10 दिन के अंदर मिल जाएगा आपको। ओके, तो देखिए ये Certificate ओपन करने के बाद आपको देखना है 6 नंबर वाले पॉइंट में, ये जो दिखता है ना 6 नंबर वाला पॉइंट 6, यहाँ पे आपको देखना है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ लिखा है कि यहाँ पे 12A, तो यहाँ पे लिखा है 12A, तो इससे आप जान जाइए कि ये आपका जो Certificate है वो 12A का है। और ये 2 क्या दिखा रहा है, तो ये 2 है कोड नंबर। जब आपने फाइल किया था 12A के लिए फॉर्म 10A, तो उसके अंदर जो आपने कोड सेलेक्ट किया था वो 2 था, इसलिए वहाँ पे वो 2 आ रहा है। ठीक है, और ये कब से एप्लीकेबल है आपका, देखिए अभी ये जो है ना मेरा, ये कौन सा Certificate है 12A का, और ये कब से एप्लीकेबल है, 28 मई से। इसका मतलब 28 मई से अगर आप जो भी इनकम कमाएंगे उसके ऊपर ये प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे 12A के लिए। ओके, और दूसरा है कि देखिए यहाँ पे लिखा है कि कितने समय के लिए, कितने असेसमेंट ईयर के लिए एप्लीकेबल है, तो ये लिखा है 22 से लेकर 22-23 से लेकर 24-25 तक ये एप्लीकेबल है, मतलब वैलिड है तब तक। ठीक है, और कुछ कंडीशन डिपार्टमेंट ने दी है कि आपको उस कंडीशन का वायोलेशन नहीं करना है। वो कंडीशन दी है 10 में, ये जो 10 नंबर है ना, यहाँ पे कुछ कंडीशन दी है, वो कंडीशन वायलेट नहीं करेंगे। मैं आपको कुछ ब्रीफ में कुछ दो चार कंडीशन बताता हूँ कि आप आपके ट्रस्ट डीड में या फिर बायोलॉज में बायोलॉज में या फिर मेमोरेंडम में कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते जिससे आपका नेचर, आपके संस्था का नेचर बदल जाए। ओके, और ये डिपार्टमेंट ये भी कहता है कि आप चेंजेस करने से पहले कमिश्नर की परमिशन लीजिए। कौन सा कमिश्नर? इनकम टैक्स का कमिश्नर, उससे को आप ड्राफ्ट डीड दिखाइए और फिर बाद में परमिशन लेने के बाद आप आपका जो भी ट्रस्ट डीड है या फिर बायलॉज है उसको आप अमेंड कीजिए, ठीक है। वो कहाँ पे लिखा है, देखिए यहाँ पे लिखा है ये फर्स्ट वाले पॉइंट में, ठीक है। यहाँ पे आप पढ़िए आपके इसमें, ठीक है, जो भी है। और दूसरा एक ये कहता है कि भाई आप जब भी डिपार्टमेंट से कम्युनिकेशन करेंगे तो आपको पैन कार्ड कोड करना पड़ेगा, एक कहता है। दूसरा एक कहता है कि आप आपके असेट जो भी है संस्था की वो ट्रांसफ़र नहीं करेंगे। अगर डिसोल्यूशन होता है या फिर मर्जर होता है, अमलगमेशन होता है, इसका मतलब यही कि अगर आप संस्था बंद करना चाहते हैं या फिर किसी दूसरी संस्था को आपकी संस्था की सारी प्रॉपर्टी देना चाहते हैं तो उससे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली संस्था के जो भी ट्रस्टीज हैं, गवर्निंग बॉडी के बॉडी के मेंबर्स हैं, उनको फ़ायदा नहीं पहुंचना चाहिए, वही कहता है ये, ओके। नहीं तो फिर टैक्स लग जाएगा। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है, कहाँ पे गया वो, ये यहाँ पे लिखा है कि आपको हर साल इनकम टैक्स रिटर्न भरना चाहिए, भरना मैंडेटरी है और आपको भरना ही पड़ेगा, नहीं तो फ्यूचर में आपको दिक्कत आ सकती है या फिर Registration कैंसिल हो सकता है। और सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको कहाँ गया पॉइंट, देखिए यहाँ पे ये पॉइंट लिखा है कि if it is found later on that, कि अगर बाद में डिपार्टमेंट को पता चला कि आपने गलत तरीके से ये सर्टिफिकेट लिया है, गलत इन्फॉर्मेशन देके या फिर गलत डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके। जैसे मैं एग्जांपल बताता हूँ कि अभी फ़िलहाल तो मेरा जो एक्सपीरियंस कहता है कि ये ये जब आप फॉर्म अप्लाई करते हैं ट्वेल्व ए के लिए, टी जी के लिए फॉर्म भरते हैं टेन ए, तो वहाँ पे कोई इंसान चेक नहीं कर रहा है ऑफिस में, ये सिस्टम सिस्टम से ऑटोमेटिक आपको मेल आ रहा है ट्वेल्व ए टी जी का, मतलब सर्टिफिकेट का। तो क्योंकि अभी बहुत सारे लोग अप्लाई कर रहे हैं तो इतना चेक करने के लिए उनका उनके पास इतना स्टाफ नहीं है, तो ये सिस्टम ही क्या कर रहा है, आपको ऑटोमेटिक सर्टिफिकेट दे रहा है। लेकिन तो एग्जाम्पल के लिए बताता हूँ, मानो ऑडिट रिपोर्ट के जब जगह पे आपने ऑडिट रिपोर्ट सबमिट किया ही नहीं, क्योंकि तीन साल के चाहिए वहाँ पे ऑडिट रिपोर्ट, अगर तीन साल से पुरानी है तो, दो साल से पुरानी है तो दो साल का, एक साल से पुरानी है तो एक साल का ऑडिट रिपोर्ट लगता है। अगर आपने ऑडिट रिपोर्ट सबमिट नहीं किया और उसकी जगह पे कुछ और ही सबमिट किया था और आपको सर्टिफिकेट मिल गया, लेकिन जब डिपार्टमेंट को बाद में पता चलेगा तो वो कैंसिल कर सकता है आपका सर्टिफिकेट, ओके, ट्वेल्व और एटी जी का। या फिर जब आप फाइनल के लिए अप्लाई करना जा, करने जाते हैं तो उस टाइम पे भी आपको दिक्कत आ सकती है, ओके। तो यही वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूँ। और दूसरा देखिए, ये तो था ट्वेल्व ए का, ये है एटी जी का सर्टिफिकेट जो दूसरा है, वो आपको कैसे समझ में आएगा, आपको आना है ये पॉइंट नंबर जो सिक्स दिखता है यहाँ पे, यहाँ पे आना है आपको, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद देखिए यहाँ पे इस साइड में दिख रहा है आपको एटीजी। एटीजी का मतलब ही यही है कि ये सर्टिफिकेट क्या है, एटीजी है। और आपका Unique Registration Number कौन सा है, तो यहाँ पे लिखा है देखिए प्रोविजनल और अप्रूवल नंबर। तो ये जो नंबर है ये क्या है, Unique Registration Number है, और यही आपको कोट करना है जब आप डोनेशन के रिसिप्ट किसी को भी देंगे उस टाइम पे, ओके। और डोनर से भी आपको क्या लेना है, पैन नंबर लेना है, उसका एड्रेस, मोबाइल नंबर, जो भी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन है वो आपको लेनी है, ओके।
तो आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।